दोस्तों, इस समय राशन कार्ड को लेकर लाखों लोग परेशान हो रहे हैं। आपको पता होगा कि ई kyc करवाना अनिवार्य कर दिया गया है सरकार की तरफ से। पिछले कुछ दिनों पहले नोटिफिकेशन आया हुआ है कि जो लोग भी अपने राशन कार्ड में ई kyc नहीं करवाएंगे उनका नाम राशन कार्ड से हटा दिया जाएगा या फिर उनका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा। तो ऐसे में बहुत बड़ी समस्या हो गई है और बहुत से लोग परेशान हो रहे हैं और ख़ासकर उन लोगों की परेशानी और ज़्यादा बढ़ गई है जो कि अपने गांव या फिर राज्य से बाहर रह रहे हैं। जी हाँ, अगर अपने क्षेत्र में, अपने गांव में हैं, अपने राज्य में हैं, तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप कभी भी अपने राशन की दुकान पर जाकर अपनी ई kyc करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप स्टेट से बाहर रह रहे हैं, आप जिस राज्य के निवासी हैं जहां पर आपका राशन कार्ड बना हुआ है, यदि आप वहां से दूसरे राज्य में रह रहे हैं किसी भी कारणवश, तो ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है, क्योंकि ऐसे में फिर समस्या ये होती है कि अब आप अपनी ई kyc कैसे करवाएंगे। हालांकि सरकार ने नोटिफिकेशन में बताया हुआ है कि आप जहां भी हैं, जिस भी राज्य में हैं, वहां पर आप अपनी ई kyc करवा सकते हैं, बट प्रैक्टिकल में ऐसा हो नहीं रहा है, क्योंकि कई लोगों ने ये भी शिकायत की है कि दूसरे राज्य में अगर हम राशन की दुकान पर जाते हैं तो वो लोग मना कर दे रहे हैं kyc करने से, बोलते हैं कि हमारे यहाँ नहीं हो रही है। तो ऐसे में फिर समस्या यही आती है कि फिर अब किया क्या जाए, कैसे हमारी ई kyc होगी। और इसी बात को लेकर बहुत सी परेशानियां हो रही हैं, बहुत से लोग परेशान हो रहे हैं, क्योंकि उसकी डेट भी बहुत ज़्यादा नहीं है अभी। हालांकि 30 जून ही डेट थी, बट उसको सरकार ने बढ़ा दिया है और अब 30 सितंबर तक आप अपने राशन कार्ड की ई kyc करवा सकते हैं। और उसमें जितने सदस्य हैं सबको अलग-अलग अपना बायोमेट्रिक दे के ई kyc करवानी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि राशन कार्ड में कोई भी सदस्य जाकर अपनी ई kyc करवा देता है, जिसकी ई kyc हो जाएगी उसी की होगी। बाकी सदस्य जो होंगे, जिनके नाम होंगे ऐड राशन कार्ड में, उनको भी अपनी ई kyc करवाना अनिवार्य रहेगा। अगर कोई सदस्य नहीं करवाता है तो उसका राशन बंद हो जाएगा या फिर नाम कट जाएगा। हालांकि नाम इतनी जल्दी नहीं कटेगा, पहले तो राशन मिलना बंद हो जाएगा और उसके बाद फिर कुछ दिनों बाद हो सकता है कि नाम भी हटा दिया जाए। तो ऐसे में सबसे बड़ी बात यही आती है मन में कि अगर इसकी कोई Online सुविधा मिल जाती तो अच्छा होता, कहीं भी हम किसी भी स्टेट में हैं और वहां से Online अपनी ई kyc कर पाएँ। हालांकि ये सुविधा सभी राज्यों में अवेलेबल नहीं है, बट कुछ राज्य हैं जहां पर आपको ये सुविधा मिल सकती है कि आप Online अपनी ई kyc कर पाएँ ओटीपी के माध्यम से। तो आज मैं ऐसे ही एक राज्य के बारे में बताने जा रहा हूं जहां पर अगर आप रहते हैं तो वहां पर Online आधार ओटीपी के माध्यम से अपनी ई kyc कर पाएंगे और अपने ई kyc का स्टेटस भी देख पाएंगे कि आपके राशन कार्ड की ई kyc complete है या फिर नहीं है। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि कैसे आप Online अपनी राशन कार्ड की ई kyc कर पाएंगे। पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा। मैं हमेशा आपके काम की जानकारियाँ लाता रहता हूँ और आगे भी राशन कार्ड से संबंधित जो भी नए नए अपडेट्स आएंगे उनकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको पूरा प्रोसेस लाइव में दिखाते हैं।
तो देखिए, सबसे पहले आपको इस पोर्टल पर आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करके बहुत आसानी से इस पोर्टल पर आ सकते हैं। और ये मैंने डायरेक्ट लिंक दे रखा है, आपको ज़्यादा सर्च करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बस क्लिक करके और इस पर आ सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है link Aadhaar with ration card active and deactive, और उसके बाद देखिए ekyc लिखा हुआ है यहाँ पर, और इंटर राशन कार्ड नंबर लिखा हुआ है, यानी कि आप इस पोर्टल से अपनी ekyc कर सकते हैं। अब देखिए, आपको सबसे पहले यहाँ पर राशन नंबर अपना टाइप कर देना है। उसके बाद में सर्च करेंगे तो आपके राशन कार्ड की पूरी डिटेल आ जाएगी और वहीं पर kyc का स्टेटस भी दिखा दिया जाएगा। और जिसकी भी kyc करनी रहेगी, अगर किसी की नहीं हुई है, बाकी है या फिर करनी है, तो वहाँ पर kyc करने का ऑप्शन मिल जाएगा और वहीं से आधार ओटीपी के माध्यम से आप बहुत आसानी से अपनी ekyc कर पाएंगे। हालांकि मेरे पास राशन कार्ड नंबर की डिटेल नहीं है, इसलिए मैं आगे का प्रोसेस नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि ये अदर स्टेट का है और मैं दूसरे स्टेट में रहता हूं, तो इसलिए जिस स्टेट का ये पोर्टल है उस स्टेट का राशन कार्ड मेरे पास नहीं है, वहाँ का राशन कार्ड नंबर मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं इससे आगे का प्रोसेस नहीं दिखा पाऊँगा। बट अगर आप इस राज्य में रहते हैं तो आप बहुत आसानी से अपनी ekyc कर सकते हैं और अपने ekyc का स्टेटस भी देख सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये पोर्टल है किस राज्य का, तो देखिए मैं आपको बता दूं, ये पश्चिम बंगाल का पोर्टल है। जी हाँ, अगर आप पश्चिम बंगाल में रहते हैं तो आप अपनी राशन कार्ड की ekyc online कर सकते हैं, उसके लिए आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। अगर आप पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं, वहाँ का आपका राशन कार्ड बना हुआ है और आप किसी अन्य राज्य में रह रहे हैं तो आप Online अपनी राशन कार्ड की ekyc कर पाएंगे। बट सरकार को इस पर ध्यान देने की ज़रूरत ज़रूर है कि यदि लोग बाहर रह रहे हैं, किसी दूसरे राज्य में रह रहे हैं, तो सभी राज्यों को चाहिए कि कोई ना कोई पोर्टल Online के लिए उपलब्ध करवा दें, जिससे कि लोग आसानी से अपनी ekyc करवा पाएँ। भले ही ओटीपी के माध्यम से अगर नहीं करवाना है तो ना करवाएं, उसके अलावा दूसरे ऑप्शन भी होते हैं, जैसे कि या तो सीएससी पर सुविधा दे दें कि सीएससी पर राशन कार्ड की ekyc कर सकते हैं, या फिर फेस ऑथेंटिकेशन भी एक माध्यम हो सकता है जिसके माध्यम से भी ekyc की जा सकती है। ये सुविधा पीएम किसान के लाभार्थियों के लिए भी उपलब्ध है। अगर पीएम किसान वाले अपनी ekyc करना चाहें तो वो फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। तो ऐसी सुविधा भी दी जा सकती है जिससे कि लोग आसानी से अपने राशन कार्ड की ekyc कर पाएँ और वो लाइव रहेगा, क्योंकि ओटीपी तो चलिए मोबाइल नंबर पड़ा हुआ है, इंसान है नहीं है फिर भी हो जाएगा, लेकिन अगर फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से करेंगे तो इंसान जब तक रियल में सामने नहीं रहेगा तब तक उसकी ekyc नहीं हो पाएगी। तो कम से कम इस प्रकार का कोई ना कोई ऑप्शन ज़रूर देना चाहिए ताकि जो बाहर रह रहे हैं, दूसरे स्टेट में रह रहे हैं, उनको सुविधा मिल पाए और आसानी से उनकी भी ekyc हो पाए। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आप किस स्टेट से हमारे वीडियो को देख रहे हैं कमेंट करके अपने स्टेट का नाम भी ज़रूर बताइएगा, ताकि हमें पता चल पाए कि आप किस स्टेट से देख रहे हैं। और आगे जो भी नए नए अपडेट्स आते रहेंगे उनकी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।